नमस्कार, स्वागत है आप सभी का वीडियो गुरु में। और आज वीडियो गुरु में हम लोग बात करने वाले हैं मेंसुरेशन यानी क्षेत्रमिति की। तो अभी तक हम लोगों ने कुछ फॉर्मुलेस पढ़े थे सर्किल के, आज उन्हीं पे हम लोग बात करेंगे कि सर्किल के सवाल किस तरीके के होते हैं। तो चलिए आज का सेशन शुरू करते हैं और लाते हैं पहला सवाल आप सभी के सामने। तो पहला सवाल ये रहा, पहला सवाल कह रहा है on increasing the diameter of a circle by 75% the percentage increase in in the perimeter. अब देखिए आपको पता है क्या कि परिमाप क्या होता है सर्किल का, टू पाई आर. अब यहाँ पे अगर आप डायामीटर पे 75% कर रहे हैं या आप कह सकते हैं इसे पाई डी होता है, टू आर का मतलब डायमीटर में दिया गया तो टू आर का मतलब डी हो गया। अगर डायामीटर को 75% बढ़ाया गया है तो आप क्या कह सकते हैं कि परिमाप में भी केवल 75% का इंक्रीमेंट होगा। तो option third is the right answer. ठीक है बच्चों, तो हमें क्या पता चला, जब परिमाप की बात होती है और उस पर कुछ भी इंक्रीमेंट हो रहा है रेडियस में, उतने का ही अफेक्ट आपके किस पे आ जाएगा, पेरीमीटर पे आ जाएगा। इसी के साथ बढ़ते हैं अगले सवाल की तरफ। अगला सवाल कह रहा है circumference of a circle is 132 centimetre. Circle का जो सर्कमफ्रेंस है वो 132 सेंटीमीटर है। What is the area of the circle? Circle का एरिया क्या होगा? सर्कमफ्रेंस ऑफ अ सर्किल कितना है, 132 सेंटीमीटर। तो मुझे क्या पता चला, circumference of a circle is 132 centimetre. ठीक, तो 2 पाई आर आपको 132 दिया गया। तो अब यहाँ पे हम क्या कर सकते हैं, इस पाई की जगह बाईस बटे सात रख सकते हैं, इस पाई की जगह बाईस बटे सात रख सकते हैं। बाईस इंटू दो होता है चवालीस, चवालीस का मतलब तीन, तो आर की वैल्यू इक्कीस, आर की वैल्यू इक्कीस, सात तिया इक्कीस। अब कह रहे हैं what is the area of the circle. अब एरिया ऑफ द सर्किल क्या होता है, pi r square. Pi r square होता है यानी ट्वेंटी टू बाय सेवन, आर की जगह रख सकते हैं ट्वेंटी वन इंटू ट्वेंटी वन, आर की जगह क्या रख सकते हैं ट्वेंटी वन इंटू ट्वेंटी वन, सेवन से ये चला गया three times, three into twenty one sixty three, sixty three into twenty two कैसे करेंगे, टू थ्री जा सिक्स, टू थ्री जा सिक्स, फिर six plus three nine, six plus three nine, nine का दुगना एटीन, वन कैरी, फिर सिक्स आता, सिक्स का दुगना ट्वेल्व, वन कैरी था तो one three eight six, one three eight six आपका आंसर आ गया, यानी कि ऑप्शन थर्ड 1386 आपका बिल्कुल सही जवाब है। चलिए बढ़ते हैं अगले सवाल की तरफ। अगला सवाल क्या कह रहा है, अगला सवाल कह रहा है the area of a circle is 616 square centimetre, find its circumference. अब यहाँ पे क्या कर दिया, घुमा दिया। घुमा क्या दिया, आपको एरिया दिया गया है, सरकमफ्रेंस पूछा गया है। एरिया कितना दिया गया है, पाई आर स्क्वायर, ये आपको दे रखा है sixty six, sorry six one six. अब यहाँ पे हम लोग क्या कर सकते हैं, पाई की जगह रख सकते हैं बाईस बटे सात। पाई की जगह क्या रख सकते हैं, बाईस बटे सात। अब हमने इसे डिवाइड करने का प्रयास किया तो देखिए पहले हम इसे 11 से डिवाइड कर दे, दो बार 11 से इसे डिवाइड कर दूं तो ये कितनी बार जाएगा, 5 और 6, 56 टाइम, है ना। ये कितनी बार चला जाएगा, 56 टाइम। 2 से मैंने इसे डिवाइड किया, ये चला गया 28 टाइम्स, आर स्क्वायर हो गया 28 इंटू सेवन, या आप कह सकते हैं 196, तो आपकी आर की वैल्यू कितनी आ गई, 14। आर की वैल्यू आ गई 14। आप क्या कह रहे हैं, फाइंड इट्स सरकमफ्रेंस। सरकमफ्रेंस क्या होगी, सरकमफ्रेंस यानी परिधि हो जाएगी आपकी pi, two pi R. Two pi R का मतलब दो इंटू बाईस बटे सात इंटू फोर्टीन, आर की वैल्यू फोर्टीन, सात से दो बार, तो दो इंटू दो चार, चार इंटू बाईस एट्टी एट, चार इंटू बाईस एट्टी एट, यानी कि option fourth is the right answer. Option fourth is the right answer. चलिए बढ़ते हैं अगले सवाल की तरफ। अगला सवाल क्या कह रहा है, find the area of a semi circle whose perimeter is 36 centimetre. आपको एक ऐसे अर्ध परिमाप का क्या निकालना है, क्षेत्रफल निकालना है जिसका परिमाप आपको 36 सेंटीमीटर दिया गया है। अब परिमाप क्या होता है सेमी सर्किल का, बाईस बटे सात into R plus two R equal to thirty six, ये फॉर्मूला है। या आप, अ, इसे सॉल्व करेंगे तो आपका कितना आ जाएगा, thirty six by seven R equal to thirty six, छत्तीस से छत्तीस कैंसिल, आर की वैल्यू सेवन। या अगर आपको याद हो, अगर ये फॉर्मूले के साथ साथ मैंने आपको एक फॉर्मूला लिखवाया था कि सरकमफ्रेंस सीधे छत्तीस बटे सात आर आप याद रख सकते हो। कितना याद रख सकते हो सेमी सर्कल के लिए, छत्तीस बटे सात आप याद रख सकते हो। तो छत्तीस बटे सात आपने अप्लाई कर दिया यहाँ पर, तो यहाँ पर कितना आ जाएगा आपका, छत्तीस, आर की वैल्यू सेवन। अब आर की वैल्यू सेवन है तो एरिया कितना हो जाएगा, एरिया आपका हो जाएगा बाईस बटे सात इंटू सात का square forty nine divide by two, seven से सेवन टाइम्स टू से eleven times eleven into seven, seventy seven आपका आंसर आ गया, यानी one fifty four is the right answer. Seventy seven, आ गया हमारा, सॉरी वन फिफ्टी फोर कह रहा हूं, option one seventy seven is the right answer. Option one seventy seven is the right answer, यानी ऑप्शन फोर सतहत्तर बिल्कुल सही जवाब है। चलिए बढ़ते हैं अगले सवाल की तरफ। अगला सवाल कह रहा है radius of a circle is 14 centimetre. क्या है, सर्किल की जो त्रिज्या है वो 14 सेंटीमीटर है and the angle at the centre formed by sector is 45 degree. और क्या कहा जा रहा है, सेक्टर के द्वारा जो एंगल बनाया जा रहा है केंद्र पर वो 45 डिग्री का है। Find the area of the sector, यानी कि ये एक तरीके से इस तरीके से कहा दिया गया है।
ये कितना दिया गया? इस तरीके से दिया गया है और ये 45 डिग्री का है। ये कितना है? 45 डिग्री है। ये आपका 14 सेंटीमीटर है, ये 14 सेंटीमीटर है। अब सेक्टर का एरिया क्या होता है? सेक्टर के एरिया का फॉर्मूला होता है, देखो कैसे निकालते हैं हम लोग। पूरा सर्किल जब होता है, पूरा सर्किल होता है तो पाई आर स्क्वायर होता है। जब पूरा सर्किल होता है तो एरिया क्या हो जाता है? पाई आर स्क्वायर. जब पूरा सर्किल होता है तो सेंटर पे एंगल बन रहा होता है 360 डिग्री। तो एक डिग्री के लिए कितना हो जाएगा? Pi r square 360 by sorry pi r square divide by 360। जब पूरे सर्किल की बात होती है तो पाई आर स्क्वायर होता है, जब पूरे सर्किल की बात हो रही है तो एंगल कितना हो रहा है? 360। अब हमसे क्या कहा जा रहा है, आ, यहाँ पर कोई थीटा एंगल है तो कितना होगा? तो एरिया क्या हो जाता है? Pi r square 360 into theta. अब यहाँ पे अगर मैंने ये कॉन्सेप्ट लगाया तो बाईस बटे सात आर स्क्वायर की जगह मेरे पास क्या आ जाएगा? फोर्टीन इंटू फोर्टीन, और यहाँ पे आपका आ जाएगा पैंतालीस बटे तीन सौ साठ। कितना आ जाएगा? पैंतालीस बटे तीन सौ साठ। अब आपको पता है 45 से 360 चला जाता है 8 टाइम्स, 45 से 360 चला जाता है 8 टाइम्स। अच्छा, दो से सात बार सात कैंसिल, दो से सात बार, दो से ग्यारह बार, ये दो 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 आठ हो गया, आठ से आठ कैंसिल हो गया, है ना, आठ से आठ कैंसिल हो गया। अब हमारे पास क्या बचा है? अब हमारे पास बचा है ग्यारह इंटू सात सेवेंटी, और एक सात से एक सात तो हम कैंसिल कर ही चुके थे, एक सात से एक सात कैंसिल कर ही चुके थे, सेवेंटी सेवन बचा है। ठीक है, तो हमारा आंसर क्या हो गया? Option four seventy seven. Answer हो गया ऑप्शन फोर सेवेंटी सेवन। सही है, एक बार फिर से बता रहा हूं, पाई यानी बाईस बटे सात रखा, आर स्क्वायर की जगह फोर्टीन इंटू फोर्टीन रखा। अच्छा देखो, अगर आप इतना भी सोचो, 45 डिग्री का मतलब होता है 90 का आधा, 90 जब होता है तो क्वाड्रेंट होता है, 90 जब होता है तो क्वाड्रेंट होता है, तो ये क्वाड्रेंट का आधा है। क्वाड्रेंट का मतलब pi r square divide by four, उसका भी आधा यानी एक बटे दो, ठीक। या फिर वैसे ही बाईस बटे सात into fourteen into fourteen into forty five upon three sixty. जैसे ही आपने ये किया, 45 से ये चला गया आठ बार, दो से सात बार, दो से सात बार, दो से ग्यारह बार, two into two into two eight, eight से एट कैंसिल, सेवन से सेवन कैंसिल, इलेवन सेवन जा सेवेंटी सेवन आपका आंसर आ गया। तो option four seventy seven is the right answer. चलो बच्चों, इसी के साथ बढ़ते हैं अगले सवाल की तरफ। अगला सवाल कह रहा है the cost of fencing a circular plot at a rate of rupees fifteen per metre is rupees three three zero. यानी एक ये सर्कुलर फील्ड है, इस पे फेंसिंग करनी है। तो इसकी फेंसिंग का प्राइस क्या होगा? इसकी फेंसिंग को करने का प्राइस क्या होगा? जितना इसका बॉर्डर है, अब इसका बॉर्डर कितना होगा? इसके सरकमफ्रेंस के बराबर होगा, यानी टू पाई आर के बराबर होगा। इसके किसके बराबर होगा? इसके सरकमफ्रेंस के बराबर होगा, यानी टू पाई आर होगा। अगर ये टू पाई आर के बराबर है और इसमें मैं प्राइस का मल्टीप्लाई कर दूं तो फेंसिंग करने का टोटल रेट आ जाएगा, या रेट का मल्टीप्लाई कर दूं तो टोटल प्राइस आ जाएगा। मैंने क्या कहा, ये जो आपका पैरामीटर आ रहा है, अगर इसमें मैं जो रेट है उसका मल्टीप्लाई कर दूं तो टोटल प्राइस मेरे पास आ जाएगा। करके देखें तो यहां पे हमारे पास क्या है, टू पाई की वैल्यू बाईस बट्टे सात, आर की वैल्यू पता नहीं, रेट हमें पता है कितना है पंद्रह। तो ऐसा करने पर तीन सौ तीस रुपए मिलते हैं, तीन हजार तीन सौ रुपए मिलते हैं। ऐसा करने पे तीन हजार तीन सौ रुपए मिल जाते हैं। अब मुझे पता है मैं इसे पंद्रह से डिवाइड कर सकता हूं, पंद्रह से इसे डिवाइड किया तो फिफ्टीन टू ज़ा थर्टी, फिर तीन बचा, फिफ्टीन टू ज़ा थर्टी, एक जीरो बचा। बाईस से मैंने कहा मैंने इसे डिवाइड कर दिया, बाईस से ये चला गया दस बार, दो से इसे डिवाइड कर दिया ये चला गया पांच बार, तो आर की वैल्यू क्या हो गई, seven into five thirty five. तो रेडियस कितनी आ गई हमारे पास, पैंतीस आ गई, रेडियस इस केस में पैंतीस आ गई। अब ये कह रहे हैं what will be the cost of flooring the plot at a rate of rupees per hundred. अब देखो इसके अंदर आपको क्या करना पड़ेगा, फ्लोरिंग करनी पड़ेगी। अब इसके अंदर फ्लोरिंग करनी पड़ेगी तो हमें क्या करना पड़ेगा, जो इसके अंदर एरिया बंद है, जो इसके अंदर एरिया बंद है उसमें प्राइस का, रेट का मल्टीप्लाई करेंगे, टोटल प्राइस आ जाएगा। तो एरिया क्या हो जाएगा, बाईस बटे सात इंटू आर स्क्वायर यानी thirty five into thirty five into rate यानी इंटू हंड्रेड। ठीक है, अब आप देखिए यहां से आपने इसे डिवाइड किया, ये चला गया आपका फाइव टाइम। अच्छा, इसमें से सेवन हटा के इसे सेवन इंटू फाइव लिख दूं, पैंतीस को अगर मैं सेवन इंटू फाइव लिख दूं कोई फर्क पड़ा नहीं, पर भाई कैलकुलेशन आसान हो गई। कैसे हो गई, फाइव इंटू ट्वेंटी टू एक सौ दस होता है, इंटू सात इंटू सौ, ठीक है, और ये पांच आपका बचा था, नहीं पांच है ना, ये पांच आपका बचा था, तो सेवन फाइव ज़ा थर्टी फाइव। अच्छा वो ब्रेक करने की जरूरत नहीं है, फाइव भी था मैंने ध्यान नहीं दिया, तो थर्टी फाइव इंटू इलेवन कर दें हम लोग सीधे सीधे, क्या करें यहाँ पे थर्टी फाइव ही ले आते, फाइव इंटू ट्वेंटी टू एक सौ दस, फाइव इंटू ट्वेंटी टू एक सौ दस आ गया, पैंतीस सौ, तीन जीरो, पैंतीस इंटू ग्यारह, thirty five into eleven, five five जा one, sorry one into five five, three five eight three, तो वैल्यू कितनी आ गई थ्री एट फाइव।
triple zero, three eight five triple zero answer आ गया। क्या किया, जब फेंसिंग की बात हुई तो हमने सरकमफ्रेंस लिया टू पाई आर और इसमें रेट का मल्टीप्लाई किया, टोटल प्राइस आ गया। जब हमने ऐसा किया तो हमारे पास वैल्यू कितनी आई थी, दो इंटू बाईस बटे सात इंटू आर, और रेट हमारे पास था फिफ्टीन, ये टोटल प्राइस दिया था आपका कितना थ्री थ्री डबल जीरो, यहां से आर आ गया थर्टी फाइव। अब जब एरिया से रिलेटेड आया तो हमने फॉर्मूला क्या लगाया, pi r into rate equal to total price. तो पाई की जगह रखा बाईस बटे सात, ये आर स्क्वायर, आर स्क्वायर की जगह रखा पैंतीस इंटू पैंतीस और आर की जगह रखा सौ। अब आपने देखा सात से ये चला गया पांच बार, पांच इंटू ग्यारह, अ, बाईस, एक सौ दस इंटू थर्टी फाइव इंटू सौ। तो आपको देखिए दो और तीन, तीन जीरो रख दिए, फिर five into eleven, uh, thirty five into eleven, तो five three five eight three, three eight five triple zero answer आ गया है ना। तो option one is the right answer. चलिए बढ़ते हैं अगले सवाल की तरफ, देखते हैं अगला सवाल क्या है आप सभी के लिए। अगला सवाल कह रहा है the area of the largest triangle that can be inscribed in a semi circle of radius six centimetre is. क्या कह रहे हैं, जो सबसे लार्जेस्ट आपका क्या है ट्राइंगल है, है ना, जो सबसे आपका लार्जेस्ट ट्राइंगल है जो किसी सेमी सर्कल के अंदर बंद हो सकता है, इसका आपको क्षेत्रफल ज्ञात करना है। अब देखो सेमी सर्कल के अंदर जो भी सबसे अंदर आपका बड़ा ट्राइंगल होगा वो आपको पता है इसके बॉडी पे टच कर रहा होगा, यानी 90 डिग्री तो होगा ही होगा। क्या होगा, 90 डिग्री होगा ही होगा। अच्छा अब देखिए यहां पर आप एक सिंपल सा कॉन्सेप्ट लगा सकते हैं। क्या कॉन्सेप्ट लगा सकते हैं कि एरिया ऑफ अ ट्राइंगल होता है one by two base into height, यानी मैक्सिमम तब होगा जब base maximum height maximum, maximum तब होगा जब बेस मैक्सिमम हाइट मैक्सिमम। अब बेस मैक्सिमम कब होगा, वन बाय टू बेस कितना हो गया आपका, डायमीटर हो जाएगा, बेस आपका क्या हो जाएगा, डायमीटर हो जाएगा, तो सिक्स का दुगना ट्वेल्व, और रेडियस आपकी हाइट हो जाएगी मैक्सिमम। हाइट मैक्सिमम कब होगी, जब रेडियस के बराबर हो, तो हाइट आपकी तब मैक्सिमम होगी जब रेडियस के बराबर हो, यानी इंटू सिक्स। दो से ये चला गया छह बार, छह का स्क्वायर छत्तीस, है ना, तो आंसर आपका आ गया ऑप्शन फर्स्ट। तो आप याद रख सकते हैं area of the largest triangle that can be inscribed in a semi circle हमेशा रेडियस का स्क्वायर होता है। हमेशा क्या होता है, रेडियस का स्क्वायर होता है, यानी 36 सेंटीमीटर, अ, 36 मीटर स्क्वायर होता है। क्लियर। चलिए तो इस सवाल को देखते हैं। यहाँ पे क्या कह रहे हैं, three circle of diameter 21 centimetre is bounded by a thread such that all the circle touch each other externally at a point. क्या कहा जा रहा है, तीन सर्किल हैं जो एक दूसरे को, अ, जिनका डायमीटर 21 और एक दूसरे को एक्सटर्नली टच कर रहे हैं। तो एक सर्किल ये मान लीजिए, एक सर्किल ये मान लीजिए, एक सर्किल ई मान लेते हैं। तीन सर्किल हैं जो एक दूसरे को एक्सटर्नली टच कर रहे हैं। अच्छा, इनका डायमीटर 21 है, यानी इनकी जो रेडियस होगी वो 20 कितनी होगी, 21/2, ये भी 21/2, 21/2, 21/2, 21/2 और 21/2, ऐसा चलेगा। यानी मैं कह सकता हूं इन सब के द्वारा जो बंध बनेगा एक ट्रायंगल, उस ट्रायंगल की जो आपकी भुजाएं होंगी वो 21 की हो जाएंगी, इक्कीस बटे दो, इक्कीस बटे दो, यानी इनके डायमीटर्स के बराबर हो जाएंगी। तो मैं इसको भी रब कर देता हूं, बात समझ गए ना। तो इनकी जो साइज होंगी वो कितनी हो जाएंगी, 21 की हो जाएंगी। अच्छा, अब क्या कहा जा रहा है, एक थ्रेड के द्वारा ये सब एक्सटर्नल, अ, बाउंड की जा रही है, यानी इन्हें एक ऐसे थ्रेड आ रहा है, ठीक है, जो इसको ऐसे बाउंड कर ले रहा होगा, इस तरीके से बाउंड होगा। तो अब इसकी थ्रेड की लंबाई आपको निकालनी है। अब इस थ्रेड की लंबाई निकालने के लिए देखो आपका लॉजिक क्या जाता है कि अगर ये सर्किल है, यहाँ पे ये क्योंकि टेंजेंट हो रहा होगा, तो अगर मैं इसको ड्रॉ करूं तो ये 90 डिग्री पर आएगा। अच्छा, इसी प्रकार से अगर मैं इसे ड्रॉ करूं तो ये 90 डिग्री, अब आपको पता है ये 90 डिग्री, ये 90 डिग्री, तो ये भी 90 डिग्री, ये भी 90 डिग्री, अपोजिट का सम 180 होता है। तो ये आपको पता चला कि यहाँ पर ये जो लंबाई है वो इस लंबाई के बराबर है, ये इसके बराबर एक रेक्टेंगल बन गया। या आप कह सकते हैं क्या, जब डायरेक्ट कॉमन टेंजेंट, हम लोगों ने जो ज्योमेट्री में कॉन्सेप्ट पढ़ा है वो वाला डायरेक्ट कॉमन टेंजेंट है और सेंटर से एक दूसरे से जो दूरी होती है उतनी ही डायरेक्ट कॉमन टेंजेंट की लंबाई हो जाती है। यानी आप कह सकते हैं इसकी लंबाई 21 है, इसकी लंबाई 21 है, इसकी लंबाई 21 है। अब हमारे पास कौन सा पार्ट बचा, कर्व वाला। कौन सा, ये कर्व वाला पार्ट बचा। अब ये कर्व वाला पार्ट कैसे आएगा, अंदर आपके पास इक्विलेटरल ट्रायंगल बन रहा था तो ये 60 डिग्री का हो जाएगा, इक्विलेटरल ट्रायंगल बच रहा था तो ये कितने का हो जाएगा, 60 डिग्री का हो जाएगा। अगर ये 60 डिग्री का हो गया, ये 90 डिग्री, ये 90 डिग्री, तो ये बचा हुआ एंगल कितने का होगा, एक सेंटर के चारों तरफ के एंगल्स का योग हो जाता है 360। तो 360 माइनस 60 माइनस 90 माइनस 90, ये आपका कितना बच-, 90 90 180, 180 और 90 240, यानी कि 120 बचा। अब ये एंगल 120 डिग्री का, ये एंगल 120 डिग्री का, ये एंगल 120 डिग्री का, 120 डिग्री के तीन सेक्टर है जिनकी रेडियस बराबर है, 120 इंटू तीन होता है 360, यानी ये तीनों मिलकर एक सर्किल बना देंगे, ये तीनों मिलकर एक सर्किल बना देंगे। तो इस समय इस थ्रेड का जो लंबाई होगी, इस थ्रेड की जो लंबाई होगी वो आप कह सकते हैं पेर-, perimeter of triangle plus circumference of circle.
ठीक है, अब देखो पेरीमीटर ऑफ ट्राइंगल कैसे निकालेंगे, थ्री इंटू ट्वेंटी वन, और सर्कमफ्रेंस ऑफ सर्किल कैसे निकालेंगे, टू पाई आर, ठीक है, टू पाई आर, आर कितना था इक्कीस बटे दो। अब देखिए दो से दो कैंसिल, सात से तीन बार, three into twenty one sixty three plus twenty two into three sixty six, add करेंगे वन ट्वेंटी नाइन आंसर आ गया। यानी option fourth one twenty nine is the right answer, option fourth one twenty nine is the right answer. तो कभी भी इस तरीके का सवाल आए आपको बस यही याद रखना है क्या कि perimeter of triangle plus circumference of circle. इसे और शॉर्ट में कैसे लिख सकते हैं, ये आपका हो जाएगा three into twice of radius. हमें क्या पता है ये जो आपका साइड आ रही थी वो ट्वाइस ऑफ रेडियस बन रही थी, है ना, ऐसे ही तो आ रहा था, ये एक सर्किल था, ये एक सर्किल था, ये साइड बन रही थी, तो ये क्या हो रहा था आर और ये आर, टू आर के बराबर बन रहा था। और यहाँ पे आपका क्या आ रहा है टू पाई आर, ये आपका कितना आ रहा है टू पाई आर, सही है कि नहीं। तो आपने कहा अगर मैं टू आर, अ, कॉमन ले लूं, टू आर कॉमन ले लूं तो मेरे पास क्या बचेगा थ्री प्लस पाई, मेरे पास क्या बचेगा थ्री प्लस पाई। यानी इस तरीके के सवाल का मैं डायरेक्ट फॉर्मूला क्या लिख सकता हूं, two three plus pi R, two bracket में थ्री प्लस पाई आर। अब आप यहाँ पे देखो वैल्यू रखो, दो तीन प्लस बाईस बटे सात इंटू आर, आर कितना है इक्कीस बटे दो, दो से दो कैंसिल, तीन एलसीएम आ जाएगा, तीन क्या आ जाएगा, अ, सात आपका एलसीएम आ जाएगा, तो twenty one plus twenty two divide by कितना आएगा आपका, divide by seven into twenty one, ये तीन हो गया। यहां से आपका कितना आया forty three, forty three into three one twenty nine answer आया, forty three into three one twenty nine answer आ गया। ठीक है, चलिए बढ़ते हैं अगले सवाल की तरफ। यहाँ पे कह रहे हैं the in radius of a triangle is four centimetre. कोई ट्राइंगल है उसका इन रेडियस जो है वो आपको कितना दिया गया है फोर सेंटीमीटर, और एरिया कितना दिया गया है थर्टी फोर। अब आपसे कह रहे हैं the perimeter of the triangle. अब परिमाप कैसे निकलता है ट्राइंगल का, यहाँ पे आपको पता है रेडियस ऑफ इन सर्किल बराबर हो जाता है डेल्टा अपॉन एस, यहाँ पे डेल्टा क्या है एरिया और एस क्या है सेमी पैरामीटर, है ना। तो अब हमें पता है सेमी पैरामीटर है यानी पर-, परिमाप का आधा है, तो एरिया डिवाइड बाय पैरामीटर का आधा है, तो पैरा दो, अगर मैं इसे डिवाइड बाय टू लिखता ये टू ऊपर मल्टीप्लाई में भेज दिया मैंने, ठीक है।
ये किसके बराबर हो जाएगा? इन सर्किल की रेडियस के बराबर। क्लियर? अब ये हमें दिया गया है चार, ये दिया गया है थर्टी फोर, ये पी हमें ज्ञात करना है और ये टू है। तो दो से दो बार, दो से सत्रह बार पी की वैल्यू आपकी आ गई सेवनटीन, यानी कि option second seventeen centimetre is the right answer. Easy सवाल था, बहुत इजी हो जाता। अगला सवाल देखते हैं। अगला सवाल कह रहा है if the in radius of an equilateral triangle is three centimetre. क्या कह रहे हैं, कोई इक्विलेटरल ट्राइंगल है, इसका इन रेडियस जो है वो तीन सेंटीमीटर है, इन रेडियस ट्राइंगल का three centimetre. The perimeter of the triangle. अब देखो यहाँ पे हमें पता क्या होता है, यहाँ पे हमें पता है कि जो आपकी लंबाई है ये एल्टीट्यूड की, ये एल्टीट्यूड की जो लंबाई है वो टू रेशियो वन में ब्रेक होती है इक्विलेटरल ट्राइंगल में, क्योंकि यही इसका क्या हो जाता है, सेंट्रोइड होता है। तो टू रेशियो वन में ब्रेक हो गई, यानी ये आपका आ गया सिक्स। अगर एक तीन के बराबर है तो दो छह के बराबर, यानी कि हम कह सकते हैं एल्टीट्यूड, एल्टीट्यूड क्या होता है इक्विलेटरल ट्राइंगल का, root three by two A. Altitude क्या होता है, root three by two A, ठीक है। ये कितने के बराबर है, ये आपका नौ के बराबर है, सिक्स प्लस थ्री नाइन के बराबर। तो ए की वैल्यू कितनी हो जाएगी, नाइन टू ज़ा एटीन डिवाइड बाय रूट थ्री। ए की वैल्यू हो गई एटीन रूट थ्री, या आप अगर चाहें तो परिमाप निकाल लेते, P equal to three into eighteen root three, root three से थ्री चला जाएगा रूट थ्री टाइम्स, तो ये आपका आ गया एटीन रूट थ्री, ये आपका कितना आ गया एटीन रूट थ्री, यानी कि option fourth is the right answer, option fourth is the right answer. अच्छा, दूसरी अप्रोच क्या है, मैंने आपको डायरेक्टली बताया था, यहां पर इन सर्किल की रेडियस, इन सर्किल की रेडियस आप लिख सकते हैं A two root three. In circle की रेडियस आप सीधे सीधे लिख सकते हैं ए टू रूट थ्री। तो ए टू रूट थ्री अगर तीन के बराबर है तो ए की वैल्यू हो गई सिक्स रूट थ्री। तो परिमाप क्या हो जाता है, three into six root three, यानी कि एटीन रूट थ्री। ये फॉर्मूला हम लोगों को बताया था मैंने, हम लोगों ने पढ़ा था, डिस्कस किया था ये कैसे ड्राइव हुआ है। तो अगर आपको याद नहीं है तो एक बार फॉर्मूला वाला वीडियो देखना, उसमें ये डिस्कस किया है, याद हो जाएगा। ठीक, तो अब आपकी वैल्यू क्या आ गई, एटीन रूट थ्री आ गई। तो यहाँ पे आप option fourth eighteen root three answer बता सकते हैं। चलो इसी बात पे बढ़ते हैं अगले सवाल की तरफ, देखते हैं अगला सवाल क्या है। अगला सवाल कह रहा है a square is circumscribed by a circle with circumference of 44 centimetre. एक स्क्वायर है, ये क्या हो रहा है, सर्कमस्क्राइब्ड हो जा रहा है सर्कमस्क्राइब्ड हो जा रहा है किसके द्वारा? एक सर्किल के द्वारा, जिसकी सरकमफ्रेंस, इसकी सरकमफ्रेंस क्या है? टू पाई आर चवालीस के बराबर है। टू पाई आर कितने के बराबर है? चवालीस के बराबर है। एरिया ऑफ द स्क्वायर, अब एरिया ऑफ द स्क्वायर आप कैसे निकालेंगे? आपके दिमाग में एक बात आती है यहाँ पर कि टू पाई आर से हम रेडियस निकाल सकते हैं या टू आर निकाल सकते हैं। टू पाई आर से हम क्या निकाल सकते हैं? टू आर निकाल सकते हैं। और ये टू आर यानी कि जो डायामीटर है वो डायगोनल होगा। सर्किल का डायामीटर, डायामीटर सर्किल का बराबर होना चाहिए डायगोनल स्क्वायर के, ठीक है। यानी टू आर किसके बराबर हो जाता है? डायमीटर के। तो हम कह सकते हैं इसका जो डायगोनल है वो कैसे निकलेगा? Diagonal equal to two R, यानी डी की, अ, जो वो है 44 डिवाइड बाय पाई, ये कितना हो जाएगा? 44 डिवाइड बाय पाई। तो अगर 44 डिवाइड बाय पाई है तो पाई की जगह रखो बाईस बटे सात, तो आपका ये जो डायगोनल है वो कितना आ जाएगा? 14 आ जाएगा। डायगोनल 14 आ जाएगा। अब डायगोनल अगर 14 आ रहा है, आपको एरिया निकालना है तो स्क्वायर के डायगोनल से एरिया कैसे आता है? D square by two. 14 का स्क्वायर होता है 196 डिवाइड बाय 2, यानी ये कितना हो जाएगा? 98। तो 98 सेंटीमीटर आंसर आ गया, 98 सेंटीमीटर आंसर, ठीक है, 98 सेंटीमीटर स्क्वायर आंसर आ जाएगा, सही है। चलो आगे बढ़ते हैं। तो इसी के साथ आज के सेशन को करते हैं समाप्त। उम्मीद करते हैं आज का सेशन आपको पसंद आया होगा। जो आपके डाउट्स है, क्वेरीज हैं इस तरीके के सवालों से रिलेटेड, वो क्लियर हुई होंगी। अगले सेशन में मिलेंगे तो बात करेंगे और भी सवालों की और भी कॉन्सेप्ट्स की, पर अभी के लिए हमें दीजिए इजाजत। Thank you everyone, have a great day and enjoy yourself.